सभी को जय मसीह की। मसीह में भाई बहनों, आज जिस वचन का हम अध्ययन करने जा रहे हैं वो वचन मत्ती चैप्टर 11 वर्स 28 से लिया गया है। हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। हालेलुया। कलीसिया के एक पास्टर ने अपनी कलीसिया में एक पानी से भरा हुआ गिलास अपने हाथ में उठाया और अपने कलीसिया के लोगों को वे कुछ शिक्षा देना चाहते थे। सबने गिलास को देखकर सोचा, आज पास्टर फिर पुराना सवाल पूछेंगे कि गिलास आधा भरा है या आधा खाली है। परंतु तभी पास्टर ने पूछा, इस गिलास का कितना भार होगा? किसी ने कहा 200 ग्राम, किसी ने 125 ग्राम। सभी ने अपने अपने उत्तर दिए। पास्टर ने कहा, मुझे भी इसका भार मालूम नहीं है, इसे तो केवल तोल कर बताया जा सकता है। लेकिन यदि मैं इस गिलास को थोड़ी देर तक इसी तरह अपने हाथ में उठाए रहूं तो क्या होगा? सभी विश्वासियों ने एक साथ मिलकर कहा, कुछ भी नहीं। पास्टर ने फिर पूछा, यदि मैं इसे 1 घंटे तक उठाए रहूं तो क्या हो सकता है? किसी भाई ने कहा, आपका हाथ दर्द करने लगा। पास्टर जी ने कहा, तुमने बिल्कुल सही कहा। अच्छा, यदि मैं इसे पूरा दिन उठाए रहूं तो क्या होगा? सभी अलग अलग जवाब देने लगे। पूरी कलीसिया में हलचल मच गई। किसी ने कहा, आपका हाथ दर्द करने लगेगा, आपके हाथ में सूजन आ जाएगी, तनाव के कारण आपका हाथ खराब हो सकता है। इस तरह सभी ने अपने अपने सुझाव दिए। पास्टर जी ने मुस्कुराते हुए पूछा, अच्छा ये बताओ, क्या इतने समय में ग्लास के वजन में कुछ बदलाव आया? सभी ने उत्तर दिया, नहीं। तब फिर हाथ में दर्द या तनाव क्यों आया? सवाल सुनकर सभी भाई बहनें बहुत ही आश्चर्यचकित हुए। पास्टर जी ने पूछा, अच्छा अब बताओ, दर्द से छुटकारा पाने के लिए मैं क्या करूं? एक विश्वासी बहन ने कहा, पास्टर जी आप गिलास को नीचे रख दीजिए। पास्टर ने कहा, बिल्कुल सही। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह जीवन की समस्या और पापों के साथ भी ऐसा ही है। इन्हें कुछ देर तक आप अपने पास रख सकते हैं, दिल में रख सकते हैं, तो आपको लगता है सब कुछ ठीक है। लेकिन जब थोड़ा ज्यादा देर तक आप अपने से मन में रखते हैं तो वो पाप, वो समस्याएं आपको पीड़ा देने लगती हैं। और इन्हें यदि आप और भी देर तक पालते हैं तो आपके दिल और दिमाग, परिवार में असर डालने लगती है। लेकिन यदि आपने इसे अपने अंदर महीनों, सालों तक रखा तो यह आपको पूरी तरह से नष्ट कर देती है। न केवल आपको, आपके परिवार को, यहाँ तक कि समाज और देश में भी इसका दुष्ट प्रभाव हो सकता है। फिर एक ऐसा भी समय आता है जब आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं। इसलिए आज प्रभु यीशु की यही बुलाहट है, यदि आप उसका शब्द सुनेंगे, उसके वचनों के अनुसार अपना जीवन बिताएंगे तो अपना हृदय आप कभी भी कठोर नहीं करेंगे। अपना बोझ अपने प्रभु पर डाल दीजिए। जब आप पिता परमेश्वर पर अपना बोझ डाल देते हैं, उसके अनुसार अपना जीवन बिताते हैं, पवित्रताई में जीवन बिताते हैं, तो आपको कभी भी घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। परमेश्वर आपको आदर और मान दिलाने वाला पिता परमेश्वर है। आपके जीवन में आश्चर्य कर्म करने वाला पिता परमेश्वर है। हालेलुया। आप हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, सुबह से लेकर शाम तक आपने हमें संभाले रखा पिता परमेश्वर, हमारा जीवन सुरक्षित रखा पिता परमेश्वर। आप हमारे सहायक हैं पिता परमेश्वर, मदद करने वाले पिता परमेश्वर हैं। इस शाम में पिता परमेश्वर हम आपको धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर, प्रशंसा करते हुए विश्वास के साथ तेरे सम्मुख आते हैं पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, जितने भी हमारे साथ इस समय प्रार्थना सुन रहे हैं, हमारे साथ प्रार्थना कर रहे हैं पिता परमेश्वर, उन सब लोगों को मैं तेरे सामर्थ्य भरे हाथों में सौंप देती हूँ पिता परमेश्वर। सब पर आशीष भरा हाथ रख, महिमा भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। सब लोगों को पवित्र आत्मा का मदद और सहायता मिलती रहे पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, आप हमारे सच्चे जीवित पिता परमेश्वर हैं। आप बरकतें और आशीषें देने वाले पिता परमेश्वर हैं। मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर, सब लोगों के लिए, सबको तेरे नाम से बरकतें और आशीषें मिले, सबके घरों में शांति बनी रहे पिता परमेश्वर। आप शांति के दाता हैं पिता परमेश्वर, आप हमारे जीवन के मालिक हैं पिता परमेश्वर, दयावान हैं पिता परमेश्वर। आपकी दया और करुणा सदा की है पिता परमेश्वर। प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर, तेरे शुद्ध लहू से पिता परमेश्वर हमारे पाप से दूर रहे पिता परमेश्वर, हर व्यभिचार से दूर रहे पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, आप हर पाप और व्यभिचार को दूर करने वाले पिता परमेश्वर हैं, हमारी रक्षा करने वाले पिता परमेश्वर हैं। आप हमारे सहायक हैं पिता परमेश्वर, मददगार हैं पिता परमेश्वर। प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर सब लोगों के लिए पिता परमेश्वर, सब पर पिता, सबके कार्यों पर पिता परमेश्वर अपना आशीर्वाद भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। सबके उन्नति के दरवाजे खोल पिता परमेश्वर।
सबकी मन्नतें और मन्नतें तेरे नाम से पूरी हो पिता परमेश्वर। अपने आशीषों से भर पिता परमेश्वर, अपनी बरकतों से भर पिता परमेश्वर। जितने भी लोग हमारे इस समय प्रार्थना में सहभागी हैं पिता परमेश्वर, उन सबको तेरे नाम से बरकतें और आशीषें मिले पिता परमेश्वर। सबके घरों में तेरे नाम से शांति आए पिता परमेश्वर। आप दया और करुणा करने वाले पिता परमेश्वर हैं। अपने बच्चों को अपने पंखों के आड़ में छिपाने वाले पिता परमेश्वर हैं। आप हमारा बल हैं पिता परमेश्वर, आप हमारी शक्ति हैं पिता परमेश्वर, आप हमारे संग संग रहने वाले पिता परमेश्वर हैं। आज तक पिता परमेश्वर आपने सबकी रक्षा की पिता परमेश्वर, आगे भी पिता परमेश्वर आप सबकी रक्षा करेंगे पिता परमेश्वर, और सबको संभाले रखेंगे पिता परमेश्वर। दया भरा हाथ रख पिता परमेश्वर, करुणा भरा हाथ रख पिता परमेश्वर, सब पर अपने आशीष भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। जितने भी लोगों के रुके काम हैं पिता परमेश्वर, वो तेरे नाम से पिता परमेश्वर सारे काम पूरे होने पाए पिता परमेश्वर। जो लोग अपना घर बनाना चाहते हैं पिता परमेश्वर, तेरे नाम से वो अपना घर बनाने पाए पिता परमेश्वर। सबकी घटियों को पूरा कर पिता परमेश्वर, आप सबकी घटियों को पूरा करने वाले पिता परमेश्वर हैं। आपने वचन में कहा है कि जवान सिंहों को घटी हो सकती है, लेकिन जो मेरे धर्मी खोजी हैं उन्हें किसी बात की घटी नहीं होगी। सब घटियों को पूरा करने वाले आप हैं पिता परमेश्वर, खतों को भरा रखने वाले आप हैं पिता परमेश्वर। हम आप पर भरोसा रखते हैं। आप हमारे जीवित पिता परमेश्वर हैं, प्रभुओं के प्रभु, राजाओं के राजा हैं पिता परमेश्वर। आप सर्वश्रेष्ठ पिता परमेश्वर हैं। हे पिता परमेश्वर, सब समय आप हमारे साथ रहते हैं और हमारी मदद करते हैं पिता परमेश्वर। सब लोगों की मदद और सहायता कर पिता परमेश्वर, सब घटियों को पूरा कर पिता परमेश्वर। सबकी बरकतों भरा हाथ अपना सबके सरों पर रख पिता परमेश्वर। उनकी आशीषों से उन्हें भर दे पिता परमेश्वर। आप आशीषों और बरकत देने वाले पिता परमेश्वर हैं, जीवन के मालिक हैं पिता परमेश्वर। आज तक आपने हर महामारी से रक्षा की है पिता परमेश्वर, आगे भी आप सब लोगों की रक्षा करेंगे पिता परमेश्वर। आपने वचन में कहा है कि कोई भी महामारी, कोई भी पत्ती हमारे डेरे के निकट नहीं आ सकती जब तक हमारे पिता परमेश्वर हमारा सहायक हमारे साथ है। हे पिता परमेश्वर, अब सब बुजुर्गों को, बच्चों को पिता परमेश्वर सुरक्षित रख पिता परमेश्वर, हर मौसम में सुरक्षित रख पिता परमेश्वर। आप सुरक्षा देने वाले पिता परमेश्वर है, मदद और सहायता करने वाले पिता परमेश्वर हैं। आपकी जय जयकार हो पिता परमेश्वर, आपकी स्तुति हो, आपकी आराधना हो पिता परमेश्वर। दयावान पिता परमेश्वर, दयावान पिता परमेश्वर, आपकी करुणा और दया सदा सदा की है पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, हमारे पापों को नहीं पिता परमेश्वर, अपनी दया को याद कर पिता परमेश्वर।
आपने पिता परमेश्वर हर जगह मूसा की मदद की पिता परमेश्वर, उसी तरह हमारी भी मदद सहायता कर पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, आप जीवित पिता परमेश्वर हैं, मदद और सहायता करने वाले पिता परमेश्वर हैं। हे पिता परमेश्वर, इस रात में मैं सब लोगों को तेरे सामर्थ भरे हाथों में सौंप देती हूँ। सब पर पिता परमेश्वर आशीष भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। सब लोग इस रात में सुरक्षित रहें पिता परमेश्वर, और सुबह उठकर तेरी आराधना और स्तुति करने पाए पिता परमेश्वर। यही मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से, आमीन, आमीन, आमीन।